नमस्ते बच्चों, BK PRAVIN DESALE चैनल में आपका स्वागत है। बच्चों, आज हम पाठ क्रमांक 3 नाखून क्यों बढ़ते हैं इस पाठ के स्वाध्याय का अध्ययन करेंगे। सूचनानुसार कृतियाँ करो। प्रश्न 1, प्रवाह तालिका पूर्ण करो। मनुष्य में पशुत्व से भिन्नता दर्शाने वाली बातें। मनुष्य में संयम है। दूसरे के सुख दुख के प्रति संवेदना है। श्रद्धा है। तप त्याग है। प्रश्न 2, प्रतीक लिखो। नाखूनों को बढ़ाना, नाखूनों को काटना। उत्तर, जंगलीपन का प्रतीक, मनुष्यता का प्रतीक, पाशवी वृत्ति का प्रतीक, संयमी वृत्ति का प्रतीक, हिंसा का प्रतीक, अहिंसा का प्रतीक, अविवेक का प्रतीक, विवेक का प्रतीक। प्रश्न 3, उत्तर लिखो। 1, मनुष्य की चरितार्थता इन दो बातों में है। उत्तर, अ प्रेम में है, आ मैत्री में है। 2, मनुष्य का स्वधर्म यह है। उत्तर, अ अपने को संयत रखना, आ दूसरे के मनोभावों का आदर करना। 3, मनुष्य को नाखूनों की जरूरत तब थी। उत्तर, अ जब मनुष्य जंगली था, आ जब जीवन रक्षा के लिए मनुष्य के पास अस्त्र नहीं थे। अगला प्रश्न है भाषा बिंदु। 1, निम्न शब्दों के लिंग पहचान कर लिखो। आत्मा, व्यक्ति, बादल, तार, नोट, नाखून, पुस्तक, तकिया, दही। उत्तर, 1 आत्मा स्त्रीलिंग, 2 व्यक्ति पुल्लिंग, 3 बादल पुल्लिंग, 4 तार पुल्लिंग, 5 नोट पुल्लिंग, 6 नाखून पुल्लिंग, 7 पुस्तक स्त्रीलिंग, 8 तकिया पुल्लिंग, 9 दही पुल्लिंग।
दो, अर्थ के अनुसार वाक्यों के प्रकार ढूंढकर लिखो। उत्तर, एक, प्रश्नवाचक वाक्य, नाखून क्यों बढ़ते हैं? दो, आज्ञावाचक वाक्य, नाखूनों को काट दो। तीन, निषेधवाचक वाक्य, मनुष्य अब नाखून को नहीं चाहता। चार, विधानवाचक वाक्य, उसने धातु के हथियार बनाए। पाँच, विस्मयवाचक वाक्य, मनुष्य पशु से किस बात में भिन्न है? अगला प्रश्न है उपयोजित लेखन। किसी मौलिक मराठी विज्ञापन का हिंदी में अनुवाद करो। उत्तर, मराठी विज्ञापन, शिवसागर स्टेशनरी, खुशखबर, सर्व प्रकारच्या स्टेशनरीवर चाळीस टक्के सूट, खालील सर्व साहित्यावर सूट मिळेल। चित्रकला, हस्तकला, सजावटीचे साहित्य, सर्व प्रकारचे शालेय साहित्य, शालेय गणवेश व बॅग, घाऊक खरेदीवर घरपोच डिलिव्हरी मोफत। पत्ता Shivsagar stationery, Mamta Sadan, main road, Mumbai. Hindi में अनुवाद, शिवसागर स्टेशनरी, खुशखबर, सभी प्रकार की स्टेशनरी पर चालीस प्रतिशत छूट, निम्नलिखित सभी सामग्रियों पर छूट, चित्रकारी, हस्तशिल्प, सजावटी सामग्री, सभी प्रकार की स्कूल सामग्री, स्कूल यूनिफॉर्म और बैग, थोक खरीद पर मुफ्त होम डिलीवरी। पता Shivsagar stationery, Mamta Sadan, main road, Mumbai. अगला प्रश्न है, मैंने समझा। उत्तर, बढ़े हुए नाखून हमारे भीतर के जंगलीपन व हिंसा के प्रतीक है। जिस तरह हम उन्हें काटकर दूर करते हैं, उसी तरह हमें अपने भीतर के दुर्गुणों को त्याग कर हमारे भीतर विवेक, श्रद्धा, संयम के संस्कार रखने चाहिए। अगला प्रश्न है स्वयं अध्ययन। शरीर के विभिन्न अंगों से संबंधित मुहावरों की अर्थ सहित सूची बनाओ।
उत्तर, एक, आँख खुलना, होश आना। दो, पीठ दिखाना, भाग जाना। तीन, मुंह मीठा करना, प्रसन्न करना। चार, पेट में चूहे कूदना, बहुत भूख लगना। पाँच, हाथ बटाना, मदद करना। छह, नाक में दम करना, परेशान करना। अगला प्रश्न है मौलिक सृजन। सद्गुणों और दुर्गुणों में अंतर लिखो। उत्तर, सद्गुणों और दुर्गुणों में अंतर। सद्गुण, दुर्गुण। एक, ईमानदारी के रास्ते पर चलना। एक, बेईमानी के रास्ते पर चलना। दो, प्रेम देना। दो, दुख देना। तीन, सत्य बोलना। तीन, असत्य बोलना। चार, शांति से रहना। चार, अशांति फैलाना। पाँच, आदर करना। पाँच, अनादर करना। छह, सहयोग भावना रखना। छह, असहयोग भावना रखना। अगला प्रश्न है लेखनीय। सुरक्षा हेतु शस्त्रों की भरमार विषय के पक्ष विपक्ष में अपने विचार लिखो। उत्तर, सभी देशों को अपनी सुरक्षा बढ़ाने का पूरा अधिकार होता है। जिस देश की सेना शक्तिशाली हो वह देश सुरक्षित रह सकता है। किसी भी सेना की शक्ति सैनिकों के मजबूत आत्मबल, स्वस्थ शरीर के साथ-साथ आधुनिक शस्त्रों पर निर्भर रहती है। युद्ध के समय शत्रु को मुंहतोड़ जवाब देने के लिए आधुनिक शस्त्रों का होना महत्वपूर्ण होता है। अगर शस्त्रों की कमी हो तो देश को युद्ध में पराजय का सामना करना पड़ सकता है। अतः सुरक्षा की दृष्टि से शस्त्रों का बहुत महत्व होता है। इसके अलावा हमें यह भी ध्यान रखना है कि देश की सुरक्षा हेतु शस्त्रों की भरमार करते हुए देश के अन्य क्षेत्रों का विकास न रुक जाए। अगर ऐसा हुआ तो देश आर्थिक संकट में पड़ जाएगा।
इसके लिए देश को ज़्यादा से ज़्यादा आर्थिक स्रोतों को बढ़ावा देना चाहिए ताकि देश की सुरक्षा और विकास में संतुलन बना रहे। तो बच्चों, आज हमने नाखून क्यों बढ़ते हैं इस पाठ के स्वाध्याय का अध्ययन किया। Thank you.